तो हम नेक्स्ट देखते हैं हम टाइप्स ऑफ नॉलेज। हमारे नॉलेज के अलग अलग टाइप आते हैं। फर्स्ट टाइप आता है Declarative knowledge. तो Declarative knowledge के अंदर हम बात करते हैं, इसमें एजेंट या जो भी हमारे एजेंट होगा उसको रिक्वायरमेंट होती है कि हम जो डिक्लेयर की है, मतलब व्हाट की टर्म में बात करता है यहाँ पर कि क्या, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर हम देखते हैं, ठीक है, कि व्हाट, ठीक है, डिस्क्राइब करते हैं कि what is known about problem, problem के बारे में उसको क्या पता है, या फिर हम इस टाइप से बोल सकते हैं what it need to know, what it need to know. तो ये हमारा आता है Declarative knowledge. जैसे हमने उसमें देखा है डीएमएस के अंदर भी देखा है इस चीज़ को कि Declarative जो होती है हमारी क्वेरी लैंग्वेज में हमने इस चीज़ को देख रखे हैं ऑलरेडी। तो यहाँ पर जो होता है Declarative में हम इसकी बात करते हैं, यहाँ पर हमें फैक्ट का पता होता है, मतलब यहाँ पर फैक्ट, ठीक है, यहाँ पर फैक्ट की बात होती है, फैक्ट की मतलब क्या है क्या नहीं है। तो इसमें हम फैक्ट में हम क्या हम देखते हैं कि इसमें हमारे कंसेप्ट क्या हैं, कंसेप्ट हमारे आते हैं, ठीक है, किस चीज़ के लिए भी हम बात करते हैं, ऑब्जेक्ट, ठीक है, यहाँ पर ऑब्जेक्ट भी इसमें इंक्लूड होते हैं, तो इसे हम बोलते हैं डिस्क्रिप्टिव नॉलेज। Declarative knowledge को ही हम बोलते हैं, it is also called a descriptive knowledge, मतलब किस चीज़ को डिस्क्राइब करना, डिस्क्रिप्टिव नॉलेज, किस चीज़ को डिस्क्राइब करना, ये भी इसका दूसरा नाम आता है डिस्क्रिप्टिव नॉलेज। तो यहाँ पर जो एजेंट हमारा देखेगा कि अब उसे प्रॉब्लम के बारे में क्या पता है, ठीक है, इस चीज़ की यहाँ पर बात करेगा। नेक्स्ट हमारा आता है Procedural. तो प्रोसीजर में बात करेगा कि प्रोसीजर की, तो प्रोसीजर को हम बोलते हैं इम्परेटिव नॉलेज। Imperative knowledge. यहाँ पर जो बात आती है प्रोसीजर के अंदर, वो पूछता है प्रोसीजर हाउ, इस चीज़ की बात करता है, मतलब कैसे उसका प्रोसीजर क्या होगा, ठीक है। तो इसमें हम देखते हैं कि how to solve the problem, ठीक है, how to solve problem, problem को कैसे सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है, उसका एक प्रोसीजर आता है, ठीक है। यहाँ पर देखते हैं कि उसका एक प्रोसीजर आएगा जिस प्रोसीजर के हम थ्रू हम प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। मतलब कुछ भी यहाँ पर जो जिस चीज़ को भी हम बात कर रहे हैं, कुछ भी हमें टास्क कंप्लीट करना है तो उसका प्रोसेस क्या होगा, तो इसके अंदर अलग अलग टाइप के रूल दिखाई देंगे हमें, ठीक है। उस प्रोसीजर को कंप्लीट करने के लिए रूल होंगे, स्टेप होंगे कि क्या हम स्टेप ले सकते हैं, पहले हमें कौन सा स्टेप लेना है, उसके बाद में कौन सा स्टेप लेना है, स्ट्रेटजी होगी हमारी।
स्ट्रेटजी हम यहाँ पर प्लान करेंगे, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग लेंगे। एक हमारा प्रोसीजर होगा कि ये प्रोसीजर हम फॉलो कर सकते हैं, ये नहीं कर सकते, ये कंडीशन हम फॉलो कर सकते हैं, ये नहीं कर सकते, तो ये चीज़ हमारी इसके अंदर आती है, ठीक है। तो ये हमारा होता है डायरेक्टली अप्लाई होता है टास्क के ऊपर जो हमारी प्रोसीजर लैंग्वेज आती है। अगले हम देखते हैं structural language. Structural structural knowledge आती है हमारे पास। स्ट्रक्चर मतलब स्ट्रक्चर फॉर्म में जो बात करेंगे हम, तो स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर फॉर्म हमारी आती है कि बेसिक नॉलेज, यहाँ पर बात करेंगे हम बेसिक नॉलेज, ठीक है, किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए जो बेसिक नॉलेज की रिक्वायरमेंट है that is called structure language, वो स्ट्रक्चर नॉलेज, यहाँ पर स्ट्रक्चर नॉलेज आती है। तो ये किस चीज़ को दिखाता है कि हमें किस चीज़ को प्रॉब्लम को सॉल्व करना है, तो उसके लिए बेसिक नॉलेज की रिक्वायरमेंट क्या होगी। तो बेसिक नॉलेज में हमारी आ सकती है कि किस टाइप की नॉलेज होगी, काइंड ऑफ, ठीक है, या पार्ट ऑफ, जैसे हम क्लासीफाई करते हैं किसी चीज़ को, या ग्रुप ऑफ, ठीक है। तो जो बेसिक के ऊपर हम बात करते हैं या क्लासिफिकेशन ऑफ हमारी उस चीज़ में बात कर सकते हैं। तो यहाँ डिस्क्राइब करते हैं अलग अलग कंसेप्ट के बीच में हमारा रिलेशन क्या है, ठीक है। स्ट्रक्चर हम बात करते हैं relation between relation between different concept या वेरियस कंसेप्ट, वेरियस कंसेप्ट हो सकता है हमारा, या फिर हम बात कर सकते हैं दैट इज ऑब्जेक्ट की कंसेप्ट के बारे में बात कर सकते हैं। तो ये हमारे कोई ना कोई, जैसे हम किसी एक्सपर्ट मॉडल वगैरह की बात करते हैं तो वहाँ पर देखते हैं हम किस चीज़ को कैसे प्रॉब्लम को किसी को सॉल्व करना है, तो उसके तरीके होते हैं। अगला हम देखते हैं Meta नॉलेज, मतलब meta knowledge, knowledge about knowledge, किसी नॉलेज के बारे में जो नॉलेज है कि हमें एक चीज़ बताई कि हमारा हमें यहाँ से कुछ फाइंड करना है, ठीक है, तो उस चीज़ को हम कैसे फाइंड करेंगे, तो इस चीज़ हमारी हो सकती है that is called meta knowledge. मतलब यहाँ पर बात करते हैं knowledge about knowledge, knowledge about knowledge, that is called meta knowledge. Knowledge या अदर नॉलेज बोल सकते हैं, अनदर नॉलेज, उस नॉलेज के बारे में, ठीक है। तो ये हमारी आती है Meta नॉलेज के अंदर। तो यहाँ पर हम देखते हैं तो किसी भी टाइप के, तो यहाँ पर जो है किसी भी अदर इंफॉर्मेशन को पिक करने के लिए, हमें अदर नॉलेज को पिक करने के लिए एक नॉलेज की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है, कि हमें किस चीज़ को फाइंड करना है, उस फाइंड करने के लिए हम उसको कैसे पहुँचेंगे उस तक, तो ये हमारा तरीका हो सकता है एक नॉलेज को पिक करने का। जैसे हमें देखना है कि हमें हमें किसी गोल को फाइंड करना है, हमें किसी गोल पर पहुंचना है, तो गोल पर पहुंचेंगे हम तो क्या क्या तरीका हम यूज कर सकते हैं गोल पर पहुंचने का, तो उसमें भी हम देखेंगे बेस्ट पॉसिबल वे कौन सा होगा। तो यहाँ पर हम क्या देखेंगे, बेस्ट पॉसिबल वे या बेस्ट पॉसिबल सॉल्यूशन।
पॉसिबल सॉल्यूशन को हम यहाँ पर चेक करेंगे Meta नॉलेज में। अगली आती है हमारी Heuristic knowledge. Heuristic knowledge आती है, ये जो नॉलेज मिलती है हमें, ये मिलती है अलग अलग एक्सपीरियंस से। एक्सपीरियंस, ये एक्सपीरियंस बेस होती है, ठीक है। ये अलग अलग अप्रोच के ऊपर डिपेंड करती है और उस अप्रोच के लिए हम एक्सपीरियंस की रिक्वायरमेंट तो होगी, के लिए एक्सपीरियंस की रिक्वायरमेंट होगी। जो हमारा प्रीवियस एक्सपीरियंस होता है जिससे हमने लर्न किया है, that is called heuristic knowledge. तो यहाँ पर हम बात करते हैं कि जो भी इंटेलिजेंट एजेंट है वो इतना एक्सपर्ट है कि अलग-अलग टाइप के अलग-अलग फील्ड के सब्जेक्ट के बारे में उसको नॉलेज है और उसको क्या है एज ए एक्सपीरियंस या अपना अप्रोच यूज कर रहा है उस चीज़ को सॉल्व करने के लिए। तो ये बात करता है रूल ऑफ थंब की, ठीक है, जो हमारे रीजनिंग प्रोसेस हम यहाँ पर यूज करते हैं। यहाँ पर क्या होता है हमारा रीजनिंग प्रोसेस, मतलब जो हमारे पास नॉलेज अवेलेबल है, ठीक है, उसको प्रोसेस करना, तो यहाँ पर हम उस चीज़ का यूज करते हैं Heuristic knowledge, मतलब गैस करने की चीज़ को जब भी होगा हमारे पास कुछ पता होगा, हमने किसी चीज़ को देखा होगा, ठीक है, ये हमें तभी मिल सकती है। तो ये था हमारा टाइप।